नैतिक शिक्षण, भागबे, आ पुस्तक, युग्रुषी, पुज्य, पंडित, श्री राम शर्मा आचारिय जी ये लखेलू छे। ओडियो फोर, विक्तेगत स्वार्थ पन सामाजिक सुव्यवस्था उपर नीर्भर छे। मनुषिय एक सामाजिक प्राणी छे। तेनी प्रक्रिय नो इतिहास आज प्रतिपादन करे छे। पारस्परिक सहकारिता अने उदार्ताना भावनात्मक सदगुणोए ते स्थिती पैदा करी के जे थी लोको एक विजाने पोतानो बवधिक अने क्रियात्मक सहयोगापी शके अने आवी निमाई थे ग्ण्यान, अनुभव, साधन, उत्पादन, चिंतन अने विकासना अनेक द्वार खुल्याँ। आज रस्ते चालतो दूर्बल मानाव वर्तमान स्थिती सुधी पहुच्वामा समर्थ थयो। जो ते एकाकी पोतानामा जसिमित, स्वार्थी, सहयोग कुमा रूची विनानो अनुदार रहो होत, तो प्रकृत्तिना जन्जावातो मा सम्भव छे के तेनू अस्तित्वज अनेक प्राग अईतिहासिक प्राणियोनी जेम लुप्त थै गयू होत। एवु ना होत, तो पन सहयोग साधनावी ना तेनी वर्तमान स्थिती सुधी प प्रवृत्ति द्वारात संभव बन्यों। आ प्रवृत्तिने इच्छो तो मानाव धर्मनो मूल आधार कही शको। आजे मनुष्यनी आत्म निर्भरतानो अधिकांश भाग समाजना स्वरूप, स्तर अने संगठन पर निर्भर छे। ते धांचो जांसुधी मजबुत सु संच्कृुत छे। त्यां सुधी व्यक्तिने विकसित थवानी सघ्वडो विशेश मली शक्षे। अने एटलूज नही आनंद अने उल्लासनो वातावरण बनी जाई छे। जियां आव्यवस्ता जिटली नबली अने विसंगतियो थी भरेली छे। त्यां एटली ज अव ध्यां मा राखी ने आधूनिक दर्शन सास्त्र, समाज सास्त्र, मानस सास्त्र एकच प्रदिपादन करेशे कि व्यक्ति पोतानी सुक्सु विधानु जेटलू ध्यां राखेशे अने प्रयत्न करेशे तेना थी ओचो नहीं परंतु वदू समाज नी सुव्यवस्ता अने उज्वण परंपरा टकावी रखवामा पण सक्रियर है वो जोईये। आमनो वृत्ती ने देशभक्ती, नागरीकता, कर्तव्यनिष्ठा, लोकसेवा परायनता, सज्जनता वगेरे नामोती ओलखवामा आवेशे। कोई जमानामा मानस बले वन्य पशुओनी जेम एकाकी अने आत्म निर्भर रहो हशे, पण आजेतो एनी स्थिर्ता, सुविधा, व्यस्तता, प्रगती अने प्रसन्नता, सर्वकैं, समाज व्यवस्था उपर निर्भर थाई गईू छे। अन्न बीजा उगाडे शे, त्यारे आपणने खावानू मली शक्ये शे। रसोईना उप्योगी वासन उपकरण बीजाय बनाव्या छे। वस्त्र बूत, कांसको, तेल, जे उपलब्द छे, अन्यत्र बनेला छे, ते वस्तुओ आपणा सुदी पहुँच्वामा, जे यंत वाहनों साधनों नो प्रवयोक थयो शे, ते विजाय बनावेला छे। दैनिक जीवनमा उप्योगी वस्तुओ माटे आपणे पूर्ण तया विजा उपर निर्भर रहूं पड़े शे। जो आसो विधाओ नमली शक्ये होई, तो कहवातूं एकाकी अने असी मित जीवन, प गवडोवीना अपने कैस्तितीमा होत, एनी कलपना करवाथी ख्याल आवशे, के एना वीना अपने केवी दशामा होत। सरकारी इस्तरे पोलीस, कौर्ट, जेल, फासी, सैन्य, कानून, नियंत्रण, निरिक्षण, शिक्षण, व्यवस्ता वगेरे कारियों चाले शे। जो कलाकार, गायक, सहित्यकार, चित्रकार, संत, सुधारक, लोकसेवी प्रतिभाव, वगेरे पोतानू अनुदान देवानू बंध करी दे, तो सर्वत्र, निरस्ता अने करकर्षताज देखाए। सज्जन औने धार्मिक होवा चता पण विशम परिस्तित्योंनों सामनों करवो पडशे, अने भविश्यमा अनिचनिय औने आक्रमक दुष्टतानों सामनों करवो पडशे। आस्थितीमा आपनी सुरक्ष, शान्ती, व्यवस्ता औने भविश्यनी आसा सर्वकनी धकार में बनी जशे। एक वस्तु सारी रीते समझी लेवी जोईये के समाजनी स्थिती सारी रहवी ए व्यक्तीनी प्रगती औने शान्ती नी गयरेंटी छे। जो ते बगडी जाए तो कोई पन चैन्ती नहीं बैसी शके। आपना देशमा आजे वधी गयली निरक्षर्ता, मुर्खता, अनैतिकता अने असामा जिकता आये प्रगतीनो मार्ग किटलो कांटाणो बनाव्यो छे। तथा पगले-पगले किटला कांटा विरी नाख्या शे। एनो प्रभाव आपने आपना व्यक्तिगत अने पारिवा अने अनगड डोक्टर होए आपनो स्वास्थ्य बर्बात करी नाख्यू छे। कुस संसकारी बालकोनी साथे हडवा बढ़वा थी। पापना बालको विनाकारण आवारा थेई गया छे। पक्षपाती अने अन्नाचारी अधिकारीनी नीचे रहवा थी प्रगतीना द्वा अपनी उंग हराम करी। लांचिया कर्मचारीने कारणे अपनू उचित काम थाईज न शक्यूं। जारे बीजानू काम अनुचित होवा छतां लालच आपी अने फोसलावीने करावी लेवामा आवे छे। आ एक जहलक छे जे दर्शावे छे के सामाजिक अव्यवस्थानी परिस्थितीमा व्यक्तिनी प्रगती, शांती, सुरक्ष, शक्य छे। एती व्यक्ति गत सुख सुविधा वधार्वानी जैमज। आपने सामाजिक सुव्यवस्थानी वाद परमार्थ देशभक्तीना आधारिज नहीं परन्तु व्यक्ति कत सुविधा नी द्रश्टिये पण वीचारवी जोईए। प्रतिबंध पण कर्यों छे। एजरीते आपने समाज नीर्माण औने समाज सुधर ना कामों मा रसलाईये औने योगदान दैये तो मात्र पोतानीज नही आपना स्वजनों तथा सबंधियों ना सुक सुविधा पण वधारी शक्किये। स्वार्थन पर्मार्थनों सुन्दर समन्वाई आमाज छे। कि व्यक्ती मात्र पोतानीज नही समग्र समाज नी प्रगती औने व्यवस्ता उपर पूरे पूरु ध्याना पे। सुविकसित समाजों मा व्यक्ती नी सुरक्षा औने प्रगती सुनिष्चीत रहे छे। रुद्धावस्था माटे घरडा घर, अशक्तों माटे पैंशन, रुग्यों ने चिक्किचा तथा बालकों ने शिक्षण नो सारामा सारुपरायत न सामाजिक स्तरे घणी सुन्दर रीते थाई शके। प्रगती शिल देशों मा एवुँझ थाई रहें छे। रुद्धावस्था औने अशक्ती माटे चिन्था करवामा एटलो सार न थी। जिटलो समाज ने सुव्यवस्थित तथा सुवकिसित बनाववामा योगदान आपवामा छे। विजानों बोजो उठावी शके एवो शर्षक्त समाज बनाव बोजोई ये। बालकों माटे धन छोडी जवामा पण कोई निश्चिन तता न थी। पण जो समाज दरेक विक्तिने काम आपवामा समर्थ थाई जाई। तो बालकों माटे वार्षा मा धन छोडी जवाक करत पण विशेशे निश्चिन तता रहेशे कि तैने रोटी कमावाना अने खुक्षांती थी रहेवाना साधनों पण मली शक्षे। विक्तिगत स्वार्थ कि जेमा मनुष्य पोतानू अने पोताना बालकों नुझ हित विचारे छे। ते वस्तु तह एक मानसिक ख्षती छे अने बौधिक संकीर नता गणा शे। आपने ध्यांदरा खुँ पडशे कि मनुष्य जडब थी एक कठोर सामाजिकताना बंधन मा बंधाई रहो छे। विज्ञाने समग्र दुनियाने एक करी दिदी छे औने दूर ताने नजिकतामा बदली नाखी छे। आवी स्तितिमा स समाजनों पचात पणु रहवा थी विक्तिगत उन्नती समरुद्धी मोट्शोकना स्वपन जोवा एस सर्वता अदूर दर्शी ता छे। आपनामा थी प्रत्यके श्रम, समय, मान अने धनने समाजने समुन्नत बनाववामा विक्तिगत स्वार्थिन शुरक्षानी द्रष् अक्षर बनाविये। शिक्षन विनानों मानस एक रिते आधळो छे। जीवन उपयोगी माहीती मात्र आख कान्थीज प्राप्तकरी शकाती न थी। एने माटे वास्तविक आधार साहित्य छे। जैने आधारे कोईना प्रत्यक्ष शिक्षन आप्यावीना वेक्ति नी मेले लोक परलोक नी देश विदेश नी अगणित सत प्रवृत्यों नी उपलब्धी अने दुश प्रवृत्यों नी विवी शिकाओ थी परीचित्थाई शक्ये शें। तिवज प्राप्तकरी शक्ये शें। जो शिक्षित छें। एवु पन बनी शक्ये। पन जैमने कई कहवाला एक भौतिक या अध्यात्मिक उन्नती करी शें। तेवो शिक्षन विना प्रगती करी शक्या शें। एवु नहीं कई शक्याई। शिक्षन नी संदेह मनुष्यानी एक महत्वनी आवश्यक्ता छें। अने एनने पूर्णा करवीज जोईए। नीरक्षर्ता एक अभिशाप छें। जैने दूरकर्यावीना कोई समाज प्रगती ना पन्थे एक पगलूपन आगल वधी न शक्ये। आपने अपनी प्रगती नी इच्छानी साथेज सर्व प्रथम साक्षर्ता वृद्धी अभियान हाथ हुपर लें। जोईए। भारत मा लगबग पचास्ट का लोको नीरक्षर छें। जो सर्कारी प्रगतन आदिशामा सघन अने घंभीर रिते थता होत। तो स्वातंत्रे मल्यापची आजे अड़तालिश वर्से आ समस्या बहुज सरलता थी हल्थे गेई होत। पोताना दुरभाग्यानों जा दोस छे जैने आपने क्युबा जेवी चेतना न आपीशक्या। क्युबा अमेरिकन महाद्वीप मां एक नानो देश छे। त्यां पन दर्श वर्स पहला निरक्षर तानी एवीज समस्या हती। सरकारे ग्रेजुएट युवकोंने डिग्री अपता पहला एवो प्रतिबंद लगाव्यो के एणे पांच निरक्षर व्यक्तीने साक्षर बनावी पोतानी समाच सिवानों परिचय अपवो जोईये। एवीज रीते सरकारी नौकरियात उपर पदोन नती प्राप्त करवानी योग्यता सिद्ध करवा लोकसेवा प्रभृत्तीनों परिचय अपवा माटे चार निरिक्षरों ने शाक्षर बनावी देवानों नियम बनाव्यों। फड़ सो रूपे सुशिक्षेत अने सरकारी वर्गनालों को निरक्षर्ता निवारणना प्रायत नौमा जोडाई गया अने जोद जोतामा निरक्षर्तानी समस्तिया हल थेगे। आपना देश मा एवं क्यारे थेई शक्षे एनी तो प्रतिक्षाच करवी रही।